Hello friend, welcome to my YouTube channel blog base. और DFCCIL के CBT 2 का एग्ज़ाम जो हो चुका है उसी से रिलेटेड आज एक आपके लिए इंफॉर्मेशन लेके आए हैं। तो जो एडवर्टाइजमेंट था हमारा एग्जीक्यूटिव और जूनियर एग्जीक्यूटिव के लिए, एग्जीक्यूटिव में आप देख सकते हैं सिविल में 50 सीटों की संख्या है और इलेक्ट्रिकल में 30 और ओपी एंड बीडी में ज़्यादा सीटें थी, एग्जीक्यूटिव 235 और एग्जीक्यूटिव फाइनेंस में 14 और एग्जीक्यूटिव एचआर में 19 और एग्जीक्यूटिव IT में 6। उसी तरह जूनियर एग्जीक्यूटिव में देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल की 24 सीटें थी और जूनियर एग्जीक्यूटिव एसएनटी की सीटें जो थी इस बार ज़्यादा थी 148 और जूनियर एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल की सीटें 9 थी। जूनियर एग्जीक्यूटिव एसएनटी की वैकेंसी थी, एग्जीक्यूटिव एसएनटी की वैकेंसी नहीं थी और इसमें जूनियर एग्जीक्यूटिव में ओपी एंड बीडी की वैकेंसी इस बार नहीं थी। और इसका पे स्केल भी देख सकते हैं 25,000 से 68,000 है, एन फाइव ग्रेड का है। और सेम एग्जीक्यूटिव की बेसिक सैलरी आप यहाँ देख सकते हैं थर्टी तीस हज़ार बेसिक सैलरी है। तो इसी से रिलेटेड एक न्यूज़ अपडेट है DFCCIL के तरफ से, आरटीआई द्वारा मांगा गया है। तो सीधा चलते हैं उसी। तो ये देख सकते हैं DFCCIL से आरटीआई के द्वारा जवाब मांगा गया था। तो आर आरटीआई में रिप्लाई आया है डीएफसीसी के तरफ से। ये देख सकते हैं 19 तारीख जनवरी का है नोटिस, आप देख सकते हैं ये लेटर है application of Shri Manish Gupta RO Bihar dated इतना, आरटीआई एक्ट के तहत मांगा गया था रिप्लाई। तो इसमें please share information about post wise appeared against एक डायरेक्ट रिक्रूटमेंट 2030-23 in mains exam which held in 17 and 20 दिसंबर को। तो जो भी 17 और 20 दिसंबर को जो एग्ज़ाम अपीयर हुआ था CBT 2 के लिए, तो उसी के पोस्ट वाइज कितना कैंडिडेट अपीयर हुए थे उसी से रिगार्डिंग कैंडिडेट ने आरटीआई के तहत डीएफसीसी से जवाब मांगा है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि ये लिस्ट जारी किया गया है डीएफसीसी के द्वारा आरटीआई के जवाब में CBT 2 में कितने कैंडिडेट। तो आप देख सकते हैं एग्जीक्यूटिव और जूनियर एग्जीक्यूटिव तीनों दोनों पोस्ट का अलग अलग दिया गया है। आप एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल में देख सकते हैं चार सौ चौरानवे जो है कैंडिडेट जो है अपीयर हुए थे, जिसकी सीटों की संख्या हम बात करें तो अभी एडवर्टाइजमेंट में हमने दिखाया था सीटों की संख्या जो है तीस थी। सेम उसी तरह फाइनेंस की बात करें तो देख सकते हैं कितने कम सीट पे कितनी ज़्यादा फाइट आप मान सकते हैं। चौदह मात्र सीट थी जिसके फाइनेंस के। और एचआर की बात करें तो एचआर की सीटों की संख्या, एचआर के सीटों की जो संख्या थी वो उन्नीस, तो आप देख सकते हैं तीस गुना अगर कंपैरिजन किया जाए 270 में आप देख सकते हैं तीस गुना कैंडिडेट अपीयर हुए थे, जबकि DFCCIL के द्वारा नोटिस में था कि हम मैक्सिमम बीस गुना रखेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे तीस गुना कैंडिडेट अपीयर हुए थे। सेम सिविल की बात करें तो सिविल में आप देख सकते हैं आठ सौ अंठावन सीट थी, जिसमें से सीटों आठ सौ अंठावन कैंडिडेट है, जिसमें सीटों की संख्या मात्र पचास थी। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा कंपटीशन रहा होगा। अगर 850 मान के चले तो इसमें सत्रह गुना। फिर एग्जीक्यूटिव IT की बात करें तो IT में छियानवे सीट है, नाइन्टी सिक्स, जिसमें से टोटल सिक्स वैकेंसी थी। और executive OP and BD की बात करें तो आप देख सकते रहे हैं यहाँ तीन हज़ार चार सौ सतासी कैंडिडेट, तीन हज़ार चार सौ सतासी कैंडिडेट है, जिसमें ओपी एंड बी डी में सीटों की संख्या दो सौ पैंतीस थी। इसी तरह सेम हम जूनियर एग्जीक्यूटिव की बात करें तो जूनियर एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल में आप देख सकते हैं चार सौ उनतीस है, जिसमें से इलेक्ट्रिकल की सीटों की संख्या मात्र चौबीस थी। और एस एन टी में बात करें तो एस एन टी में एक सौ अड़तालीस, छब्बीस सौ बहत्तर सीट पे एक सौ अड़तालीस कैंडिडेट। तो इसमें और executive O P N B D में काफ़ी अच्छे कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया काफ़ी ज़्यादा, और इस पोस्ट से काफ़ी लोगों को उम्मीदें हैं कि सिलेक्शन उनका हो सकता है। और मैकेनिकल की बात करें तो एक सौ बावन जो है नौ तेरह गुना। तो थोड़ा ओ पी एन बी डी पे बात करते हैं कि कितना कैंडिडेट कितना गुना, और एस एन टी पे हम बात करते हैं तो अगर हम पैंतीस सौ मान के चलते हैं कैंडिडेट को और सीटों की संख्या को दो सौ पैंतीस। तो सीटों की संख्या आप देख सकते हैं, पाँच से सात सौ और पाँच से पंचक बीस, पाँच सत्ते पैंतीस। अगर इसको हम पचास मानते हैं तो चौदह, तो ज़्यादा गुना नहीं है, चौदह गुना के अप्रोक्स में कैंडिडेट इसमें अपीयर हुए थे। और सेम अगर हम बात करें जूनियर एग्जीक्यूटिव एस एन टी की, तो अगर सत्ताईस सौ के अप्रोक्स में चलते हैं और इसको अगर हम डेढ़ सौ लेते हैं तो करीब दस बारह गुना में आप मान सकते हैं कि कैंडिडेट होंगे। तो ये काफ़ी लेटेस्ट अपडेट है, हालांकि ये उन्नीस तारीख का अपडेट है, वीडियो बनाने में हमने लेट कर दिया है, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी अच्छी है उन कैंडिडेट के लिए जो भी CBT 2 में अपीयर हुए हैं। और इस हिसाब से आप अपना कटअप का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कटअप कितना जाने वाला है और सिलेक्शन किस बेसिस पे होगा। और जो भी कैंडिडेट जो है जो कटअप का डिमांड करते हैं कि कटअप क्या रहेगा, तो कटअप कोई भी अगर वीडियो बना ले, अगर वो बोलता है कि इतना कटअप जाता है तो वो हंड्रेड परसेंट डिसाइडिंग नहीं होता है। कटअप मेनली कैंडिडेट की संख्या पे, सीटों की संख्या पे और क्वेश्चन के डिफ़िकल्टी पे निर्भर करता है कटअप। तो जो भी कैंडिडेट एग्ज़ाम में अपीयर हुएंगे वो, वो खुद अंदाज़ लगा सकते हैं कि कटअप कितना जाने वाला है। तो फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही, और बने रहिए हमारे साथ DFCCIL के लेटेस्ट अपडेट के लिए। धन्यवाद दोस्तों।